हेलो चिल्ड्रन, आज मैं फिर आपके लिए cbsE के बच्चों के लिए क्वेश्चन series लेकर आई हूँ जो कि उनके सेकेंड टर्म एग्जाम के लिए बहुत बहुत हेल्पफुल होने वाली हैं। जैसे कि आप सभी को मालूम है, ये क्वेश्चन series मैं द heredity and evolution वाले चैप्टर से लेकर आ रही हूँ, क्योंकि Evolution जो है वो आपके डिलीट किया गया है सिलेबस से, इसलिए मैंने द Heredity लिखा हुआ है यहाँ पर। ओके, इज इट क्लियर? अब ये क्वेश्चन जो है ये आपके सैंपल पेपर, cbsE ने जो सैंपल पेपर अपने रिलीज करें, जो अपनी वेबसाइट पे डाले हुए हैं, उसमें ये और करके क्वेश्चन है। इसका जो फर्स्ट पार्ट है वो मैंने पहले, इससे पहले वाले वीडियो में आपको बताया हुआ था कि वो किस तरीके से होगा। अब ये है और करके इन्होंने एक उसी में एक ऑप्शन दिया है, यह क्वेश्चन, क्वेश्चन 14 है, उसमें और करके ये वाला क्वेश्चन दिया हुआ है। तो क्वेश्चन क्या है, पहले हम उसको पढ़ते हैं। Question is, Sahil performed an experiment to study the inheritance pattern of genes. He crossed tall pea plant. Tall pea plant, it means कि डोमिनेंट करेक्टर है। Tall pea plant with short pea plant, it means recessive है, क्योंकि स्मॉल लेटर से लिखा हुआ है। And obtained all tall plant in F1 generation में। आप सभी को मालूम है लॉ ऑफ डोमिनेंस यही कहता है कि F1 जनरेशन में जो भी डोमिनेंट करेक्टर होगा वो ही अपने आप को रिप्रेजेंट करेगा। ओके, तो ठीक है, ऑल F1 जनरेशन में जो हमें ऑब्टेन्ड हुए प्लांट्स वो सभी क्या थे, टॉल प्लांट्स थे। अब question is, when F1 plant were cross pollinated with plants having TT genes, a total 800 plants were produced. अब क्या है, जो हमें F1 जनरेशन में प्लांट मिला या मिले उनको क्रॉस कराया जाए किसके साथ, केवल रिसेसिव वाला जो करेक्टर है हमारा टीटी जीन्स, रिसेसिव करेक्टर है इसलिए स्मॉल लेटर से लिखा हुआ है। तो इसके साथ अगर हम इसको क्या करें, क्रॉस कराएं, तो 800 प्लांट जो होते हैं हमें गेन होते हैं एज ए रिजल्ट। तो how many of these would be tall, इनमें से कितने तो टॉल होंगे, कितने मीडियम हाइट या शॉर्ट हाइट के प्लांट होंगे। Give the genotype of F2 generation. तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं कि किस तरीके से सॉल्व करेंगे। देखिए F1 जनरेशन में हमें क्या मिले, ऑल टी, टॉल प्लांट्स मिले, लेकिन F1 जनरेशन में जो हमें क्या मिले, प्लांट्स मिले, मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ, तो वो हमें मिलेंगे हेट्रोजाइगस जीन्स के रूप में। ओके, ये क्या है, ये टॉल प्लांट है, हैं टॉल प्लांट्स, बट जो जीनोटिपिक रेशियो होगा वो हेट्रोजाइगस होगा इसका। ओके, अब ये कह रहे हैं कि F1 जनरेशन में जो हमें प्लांट मिला इट मीन्स टी टी, एक इसको लेंगे और क्या लेंगे, और इसको कराएंगे हम क्रॉस टी टी जीन्स के साथ, एक हमारा रिसेसिव करेक्टर ये वाला होगा। ओके, अब हमने इसको एक, अ, क्या किया कि क्रॉस कराएंगे इन दोनों को। इन दोनों को क्रॉस जब हम कराएंगे तो इसको हम वैसे ही कर सकते हैं गैमीट्स में बना लीजिए इसको। एक तो ये, sorry, it is capital T and it is small T and it is small T, it is small T. अब ये चार में बट गया। हम चाहें तो इसको पुनेट स्क्वायर से भी कर सकते हैं। चलिए पुनेट स्क्वायर से करके देखते हैं। ओके, तो पुनेट स्क्वायर से हमें फोर गैमीट्स मिल गए। अब हम क्या करेंगे, इसको आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे। कैपिटल टी स्मॉल टी जो कि यहाँ पर है, अब ये small T and small T जो कि यहाँ पर गैमीट मिला, मल्टीप्लाई करिए T capital T small T capital T and small T, small T small T and small T and small T. तो अब बताइए हमें क्या रिजल्ट मिला। वो कह रहे हैं 800 प्लांट पर प्रोड्यूस। सपोज कि हमें 800 प्लांट्स जो हैं वो मिले हैं, तो अब रिजल्ट हम क्या देंगे, इसको क्या बताना है हमें कि जो हमें मिले ये, ये वाला हमें मिला tall, it is tall, it is tall, it is dwarf and it is dwarf. Clear? ये दो ड्वार्फ मिले हमें और दो मिले हमें, कैसे मिले हमें, टॉल पी प्लांट मिले। Whenever we cross the hybrid tall with the TT genes, इस TT genes means recessive characters के संग हमने हाइब्रिड करेक्टर को जो कि टॉल है एंड एफ वन जनरेशन में हमें क्या मिला है, ऑब्टेन्ड हुआ है, उसके साथ जब हमने क्रॉस कराया तो हमने ये पुनेट स्क्वायर बना लिया। उसमें हमें क्या रिजल्ट मिल रहा है कि जो आधे जो प्लांट्स हैं वो तो टॉल हैं और आधे प्लांट्स जो हैं वो क्या है, डॉर्फ हैं। तो ये हम लिखेंगे कि 800 प्लांट, जैसे उन्होंने कहा कि we will get 800 plant, 800 plants हमें मिले, तो 800 प्लांट्स में से 400 प्लांट्स क्या थे हमारे, प्लांट्स वर टॉल, ये थे टॉल, एंड 400 प्लांट्स क्या मिलेंगे हमें, प्लांट्स वर डॉर्फ। ये हमें रिजल्ट मिला। और रेशियो हमारा क्या हो गया, रेशियो हमारा, अ, टू टू का हो गया या वन वन का हो गया, हाफ हाफ हो गया हमारे, है ना। तो हमें रेशियो क्या मिला, टू टू का रेशियो मिला है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इन दिस केस जब हमें ये मिल गया तो, अ, give the genotype of F two generation, genotype हमारा वही रहेगा, जीनोटाइप भी हमारे आधा आधा ही रहेगा, हाफ हाफ रहेगा, और ये जीनोटाइप रेशियो ही होगा, जीनोटाइप रेशियो। ओके, टू रेशियो टू का रेशियो हमारा आ जाएगा। क्यों आ जाएगा? क्योंकि हमारे जो मिले 400 प्लांट टॉल मिले एंड 400 हमें डॉर्फ मिले। इज इट क्लियर? तो ये तो भी, अ, बच्चों हो गया हमारा सैंपल पेपर। अब मैं कुछ क्वेश्चन और लूंगी।